Hello everyone, welcome to GDC eTUTOR. आज की इस वीडियो में हम एलो के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके पहले वीडियो में हम नेचुरल लैक्सेटिव एजेंट के अंडर सेना इसबगोल कैस्टर ऑयल को स्टडी कर चुके हैं। आज स्टडी करते हैं एलो को। सो एलो एक ग्लाइकोसाइड कंटेनिंग ड्रग है। इसके सिनोनिम पे आते हैं तो इसको हम घृत कुमारी एंड मुसब्बार भी कहते हैं। ओके, अब, अब इसको हम बायोलॉजिकल सोर्स पे आते हैं तो इसको हम कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? Dried juice of leaf and different species. Aloe के बहुत सारे स्पीसीज होते हैं तो इसकी स्पीसीज पे आते हैं। फर्स्ट है एलो बारबाडेंसिस, जिसको हम क्यूराकाओ एलो भी कहते हैं। दूसरा स्पीसीज है एलो फेरॉक्स एंड एलो स्पिकाटा, जिसके हाइब्रिड को हम कैब एलो भी कहते हैं। ओके, अब आते हैं एलो पेरी, ये भी इसका एक स्पीसीज है जिसको हम सोकोट्राइन एलो भी कहते हैं। एंड चौथा है हमारा एलोवेरा, जो कि हमारा इंडियन स्पीसीज होता है, जिसको हम इंडियन एलो कहते हैं। ओके, एंड है एक जिंजिबर एलो, जिसका कहाँ से ओरिजिन हुआ है ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ है, पर ऐसा हम इसको मानते हैं कि ये सोकोट्राइन का ही एक वैरायटी होता है। ओके, अब इसके फैमिली में आते हैं तो एलो का फैमिली कौन सा है? ये लिलिएसी फैमिली होता है। ओके, अब इसके सिनोनिम एंड बायोलॉजिकल सोर्स को याद करने के लिए एक छोटा सा स्टोरी देखते हैं। ओके, सो सपोज एक बॉय है जिसका नाम है मुदस्सर। ओके, और उसकी एक वाइफ है जिसका नाम क्या है? उसका नाम है घृत कुमारी। फिर उसके पांच बच्चे हैं। पहले बच्चे का नाम है बारबरेसी, जिसका कार और काउ का बिजनेस है। दूसरे बच्चे का नाम है फिरोज, जो कि कैसा है? नाटा है, बहुत छोटा है, इसीलिए सब उसको नाटा नाटा कहते हैं। ओके, और उसका कैब का बिजनेस है। ओके, और उसकी तीसरी बेटी है जिसका नाम है पैरी, और उसका स्कूटर और वाइन का बिजनेस है। उसके बाद है एक और लड़का है जो कि है वीरा नाम का। वीरा का क्या है? इंडियन ऑयल का बिजनेस है। पांचवी बेटी है उसकी लिली नाम की, जो कि बहुत ही ज्यादा आलसी है। ओके, अब इस स्टोरी को हम अपने सिनोनिम एंड बायोलॉजिकल सोर्स से कोरिलेट करते हैं। सो उस लड़के का क्या नाम था? मुदस्सर। मुदस्सर से आप मुसब्बर एंड उसकी वाइफ कौन थी? घृत कुमारी। सो ये हो गया हमारा सिनोनिम्स। अब आते हैं इसके बायोलॉजिकल सोर्स पे। ओके, उसके पहले बेटे का नाम था बर्बरेसी, तो बर्बरेसी से आप बा-, एलो बारबाडेंसिस को याद रख सकते हैं। उसका क्या का बिजनेस था? Car and cow. Car and cow से आप क्यूरा काउ को याद रख सकते हैं। फिर उसके दूसरे बेटे का क्या नाम था? फिरोज। फिरोज से आप फिरोक्स, एलोफेरॉक्स को याद रख लेंगे। एंड उसको कैसा था? वो बहुत छोटा था, इसीलिए सब उसको नाटा कहते थे, तो आप नाटा से स्पिकाटा को याद रख सकते हैं। और इसका क्या था? कैब का बिजनेस था। ओके, फिर आप कैब एलो को याद रख लेंगे। ओके, अब उसकी क्या थी? तीसरी बेटी थी जिसका क्या नाम था? उसका नाम था पैरी।
और उसका स्कूटर और वाइन का बिजनेस था। स्कूटर वाइन से आप सोकोट्राइन को याद रख सकते हैं। ओके, फिर उसकी क्या थी, उसका एक बेटा था जो कि क्या नाम था, वीरा। वीरा से आप एलोवेरा को याद रख सकते हैं, जिसका इंडियन ऑयल का बिजनेस था। इंडियन ऑयल से आप इंडियन एलो को याद रख सकती हैं। एंड पांचवी बेटी कौन थी, लिली, जो कि बहुत आलसी थी। तो लिली आलसी से आप लिली एसी को याद रख सकते हैं। सो, ये था इसका बायोलॉजिकल सोर्स एंड सिनोनिम, जो इस स्टोरी के थ्रू आप इजली याद रख सकते हैं। अब आते हैं एलो के जियोग्राफिकल सोर्स पे कि मेनली इसका ग्रो एंड कल्टीवेशन कलेक्शन कहाँ किया जाता है। तो इस ये इंडिजिनस होता है ईस्ट और साउथ अफ्रीका। इंडिजिनस का मतलब होता है सबसे पहले वो कहाँ पाया गया, उसका ओरिजिन कहाँ हुआ। तो सबसे पहले ये साउथ एंड ईस्ट अफ्रीका में सबसे पहले पाया गया और इसका grow mainly Cape Colony, Zanzibar and islands of Socotra में भी इसका ग्रो होता है। और इंडिया में, इंडिया में मेनली जो नॉर्थ हिमालयन एरिया है वहाँ उसका एलो का ग्रोथ मेनली किया जाता है, उसका कल्टीवेशन एंड कलेक्शन हम हिमालयन एरिया में मेनली करते हैं। एंड ये यूरोप में भी इसका, यूरोप में एंड कैरिबियन आइसलैंड में भी इसका कल्टीवेशन किया जाता है। अब आते हैं एलो के कल्टीवेशन एंड कलेक्शन में। ओके, तो इसके कल्टीवेशन एंड कलेक्शन के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसका प्रोपागेशन करते हैं by root sucker. Root sucker का हम यूज करते हैं प्रोपागेशन के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एलो का रूट है, रूट सकर्स है, जिसको हम क्या करते हैं, इसका प्लांटेशन करेंगे एक रो में 50 सेंटीमीटर की दूरी में, इसको हम इस प्रकार से इसको लगा लेंगे। ओके, और एलो एक ऐसा प्लांट है जिसके लिए कोई स्पेशल क्लाइमेट और स्पेशल सॉइल की रिक्वायरमेंट नहीं होता, ये इजिली ग्रो कर लेता है कोई भी पुअर ग्रेडेड सॉइल में, ड्राई कंडीशन में, ड्राई क्लाइमेट कंडीशन में इजीली ग्रो कर लेता है। ओके, बट हमें ये ध्यान रखना पड़ता है कि वाटर लॉगिंग ना हो। वाटर लॉगिंग मतलब होता है कि जो जल का भराव हो जाता है खेतों में, वो हमें उसको प्रिवेंट करना रहता है, वो ड्राई क्लाइमेट हमें बनाना रहता है। ओके, फिर आते हैं इसके रूट को। जब हम इसके रूट को सॉइल में लगा रहे हैं तब हमें ज़्यादा पेनेट्रेट करना नहीं रहता है। ओके, और इसके खाद के लिए मीन्स मैन्योर, मैन्योर मीन्स होता है खाद के लिए हम क्या यूज करते हैं, नाइट्रोजन, पोटेशियम एंड फास्फोरस का हम यूज करते हैं एज अ मैन्योर। ओके, अब आते हैं इसके कल्टीवेशन में। जब हम कल्टीवेशन कर रहे हैं डेढ़ से दो साल के बाद सेकेंड ईयर ऑफ कल्टीवेशन में क्या करेंगे, हम उसके लीफ को कट कर लेंगे। ओके, ये रहेगा हमारा फर्स्ट कट रहेगा। ओके, अब देखते हैं एलो एक ऐसा प्लांट है, एक बार उसका जब प्लांटेशन हो गया then उसके बाद हम 12 साल तक उसके लीव्स से ड्रग ऑब्टेन कर सकते हैं। ओके, और उस 12 साल के बाद हम उस, उस प्लांट का कम्प्लीटली हार्वेस्ट करेंगे। कम्प्लीटली हार्वेस्ट करने के बाद फिर से उस लैंड को हम ऐसा वर्क में लाएंगे कि हम उसको हम रिप्लांटेशन के लिए उस लैंड को हम यूज़ कर सकें। ओके, इतना बढ़िया ड्रग है एलो कि हम एक बार उसके प्लांटेशन के बाद हमें 12 साल तक वो ड्रग उसके लीव से ऑब्टेन होते रहता है। ओके, अब आते हैं इसके कलेक्शन में। ओके, जब उसको हम कलेक्ट करेंगे, उसके लीफ को क्या करेंगे, उसके लीफ को उसके बेस के पास से हम उसको कट कर लेंगे। ओके, नाइसली उसको हम कट करेंगे। फिर क्या करेंगे, उसको कट करने के बाद हम उसका इंसिजन करेंगे। एक सिंगल इंसिजन ही काफ़ी रहता है उसके पूरे जूस को आउट करने के लिए। जो पूरा जूस है वो क्या करता है, पेरिसाइक्लिक सेल में जो उसका पूरा जूस रहता है वो एक ही इंसिजन में बाहर आ जाता है एलो से। Then उस जूस का क्या करेंगे, जो हमें जूस ऑब्टेन होता है उसको हम बॉईल कर लेंगे। कॉपर पैन और आयरन पैन में हम उसको बॉईल करेंगे। बॉईल करेंगे तो क्या होता है, जो उसका लेटेक्स होता है वो इवापोरेट हो जाता है। ओके, बट क्या बचता है हमारे पास, जो जूस है वो क्या हो जाता है, वो हार्ड हो जाता है। Then उसको हम क्या करेंगे, उसको हम कूल कर लेंगे। जो जूस रहेगा वो हार्ड बन जाता है। हार्ड होने के बाद उसको हम क्या करेंगे, कट कर लेंगे इवन पीसेस में। Then उसको क्या करेंगे, पैकेजिंग करके उसको कमर्शियल यूज़ के लिए हम सेंड कर लेंगे। सो, ये था हमारा cultivation and collection of aloe, जो कि इस फ्लो चार्ट के थ्रू आप इजीली याद रख सकते हैं। अब आते हैं एलो के माइक्रोस्कोपिक करेक्टर में। ओके, तो इसका माइक्रोस्कोपिक करेक्टर मीन्स इसका डिस्क्रिप्शन मेनली इसका जो हमने जूस को हार्ड किया था बॉईल करके और जो इसको हमने कट किया था पीसेस में उसके अकॉर्डिंग है। ओके, तो अब देखते हैं इसका जो हार्ड मासेस है वो कैसे दिखता है। ओके, तो ये पहले क्यूराकाओ एलो है वो कैसा रहता है, ओपेक मासेस की टाइप रहता है। ओपेक मीन्स होता है जिसे हम आर पार नहीं देख सकते। ओके, तो वो उस फॉर्म में रहता है। Then इसका कलर होता है yellowish brown to chocolate brown colour का इसका मांस होता है। ओके, और ये कैसा होता है, वैक्सी लाइक फ्रैक्चर होता है इसका। मीन्स जब इसको हम ब्रेक करेंगे तब इसका जो एक वैक्स टाइप का इसका स्ट्रक्चर बनाता है। वैक्स टाइप मीन्स जब जैसे कि आप कैंडल ले सकते हैं, कैंडल में जब वो एक मोम जैसा रहता है वैसे ही इसमें भी एक वैक्स लाइक का देखने को मिलता है। ओके, फिर आते हैं किसमें, कैप एलो में। कैप कैसा रहता है, ये ट्रांसपेरेंट एंड ग्लैसी रहता है, बहुत चमकदार सा इस प्रकार से दिखता है हमें कैप एलो। ओके, और ये कैसा होता है, dark brown to greenish brown colour का इसका होता है और ये होता है एकदम स्मूथ एंड ग्लैसी, चमकदार सा ये दिखाई देता है। इस, इस पिक्चर में आप इजिली समझ सकते हैं कि कैप एलो हमें कैसा दिखाई देगा। ओके, उसके बाद आते हैं हम हम सोकोट्राइन एलो में। सेकोट्राइन एलो कैसा होता है, ये भी एक ओपेक ही होता है, इसके आर पार हम नहीं देख पाएंगे। ओके, और ये कैसा होता है, reddish black to brownish black colour का होता है। ओके, और इसमें कॉन्कॉइडल शेप का होता है। कैसा होता है, इसको हम कट करेंगे कॉन्कॉइडल शेप में ये दिखता है, इस प्रकार से ये होता है सोकोट्राइन एलो। उसके बाद आते हैं जिंजीबर एलो। जिंजीबर एलो भी एक ओपेक मास बनाता है। ओपेक मीन्स क्या होता है, जिसके आर पार ना दिखे। ओके, then ये लीवर ब्राउन कलर का होता है, इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और ये स्मूथ और इवन फ्रैक्चर इसका होता है। इस इमेज से आप इजीली देख सकते हैं ये बहुत ही स्मूथ है। सो, ये था हमारा microscopy of Curacao cap and Socotrine and Zingiber aloe का ये माइक्रोस्कोपी था।
अब आते हैं माइक्रोस्कोपी ऑफ एलो। ओके, जब इसको हम माइक्रोस्कोपी में देखेंगे तो इसका लीफ कैसे दिखता है, तो ये है इमेज है जिसे आप इजीली देख सकते हैं, माइक्रोस्कोपी ऑफ एलो। ओके, तो इसमें क्या होता है, एपिडर्मिस होता है, पैलिसेड सेल होता है एंड म्यूसिलेजिनियस पेरेन्काइमा इसमें प्रेजेंट होता है। ओके, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसमें है कि स्टोमा। ओके, इसमें कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल भी प्रेजेंट है, पेरिसाइकिल फाइबर है जिसमें क्या होता है, ये हो गया माइक्रोस्कोपी ऑफ लीफ। अब हम अब इसके पाउडर के माइक्रोस्कोपी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो इसके पाउडर का माइक्रोस्कोपी हम डिस्कस करते हैं बाय लैक्टोफिनॉल। लैक्टोफेनॉल के हेल्प से हम इसके पाउडर का स्टडी करेंगे। ओके, क्यों? क्योंकि इस रिएजेंट में जो पाउडर है वो जल्दी से सॉल्युबिलाइज हो जाता है एंड क्रिस्टल जो है कि क्लियरली हमें विजिबल हो जाता है। ओके, तो ये था हमारा microscopy of leaf and powder of aloe. So aloe के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में आते हैं कि इसमें कौन सा ऐसा कॉन्स्टिट्यूएंट है जिसका यूज हम कॉमर्शियली एंड मेडिसिनली कर सकेंगे। ओके, तो सबसे पहले मैंने बताया था कि एलो एक ग्लाइकोसाइड कंटेनिंग ड्रग है। ओके, तो इसमें क्या होता है, एंथ्रासीन, एंथ्रासीन ग्लाइकोसाइड होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो स्ट्रक्चर है बार्बालाइन का, उसमें एंथ्राक्विनोन मोइटी प्रेजेंट है, इसीलिए हम इसको एंथ्राक्विनोन ग्लाइकोसाइड भी कहते हैं। ओके, अब देखते हैं इसका मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है। तो एलो में एलोइन होता है जो कि मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है और एलोइन का थ्री आइसोमर्स में प्रेजेंट होता है। तीन आइसोमर्स होते हैं। पहला क्या होता है, पहला होता है बार्बालोइन, दूसरा होता है बीटा बार्बालोइन एंड तीसरा होता है आइसोबार्बालोइन। जिसमें से बार्बालोइन होता है वो होता है मेन कॉन्स्टिट्यूएंट हमारा। ओके, अब देखते हैं जो बार्बालोइन है वो डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में डिफरेंट डिफरेंट परसेंट में प्रेजेंट होता है। ओके, तो जो एलो बार्बाडेंसिस है, एलो बार्बाडेंसिस जिसको हमने क्या कहा था क्यूराकाओ एलो, उसमें कितना परसेंट होता है, उसमें बाईस परसेंट होता है। और जो हमारा इंडियन वेराइटी है एलोवेरा, उसमें होता है three point five to four percent barbaloin present होता है। ओके, अब देखते हैं इसमें और कौन-कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट हैं। तो एलो में हमारा होता है एलोसिन एंड एलोक्टिन भी इसमें प्रेजेंट होता है। एलोसिन मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है इसके परगेटिव एक्शन के लिए एंड एलोक्टिन क्या करता है, डेड सेल से हमारा जो स्किन है उससे जो डेड सेल रहता है उसको क्या करता है, रिमूव कर लेता है। सो ये था हमारा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ एलो। अब आते हैं यूजेस ऑफ एलो कि हम उसको कहाँ पे कॉमर्शियली और कहाँ पे मेडिसिनली यूज़ कर सकते हैं, ये देखते हैं। तो हम एलो का एज अ परगेटिव यूज़ करते हैं, कहाँ पे, कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन में एज अ परगेटिव यूज़ करते हैं एलो का। ओके, एंड इसको हम एज अ मॉइस्चराइजिंग एंड इसका एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टी भी होता है, उसके लिए हम इसको कॉमर्शियली एंड मेडिसिनली यूज़ करते हैं। ओके, अब देखते हैं ये क्या करता है, ये रिमूव करता है डेथ टिश्यू को। एलो है वो जो डेथ टिश्यू और क्या रहता है स्किन में डेड सेल रहता है उसको क्या करता है, रिमूव करता है ड्यू टू किसके थ्रू, एलोक्टिन ए एक ऐसा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होता है एलो में, जिसके थ्रू वो क्या करता है, वो डेड सेल को रिमूव कर लेता है। ओके, फिर आते हैं इसके नेक्स्ट यूज में, तो ये क्या करता है, ये ट्रीटमेंट करता है पेन का एंड ईचिंग का, इसीलिए हम इसको अल्सरेशन एंड ये क्या है जो केराटोलाइसिस होता है उससे हमें रिलीफ प्रोवाइड कराता है। ओके, अब देखते हैं इसको कॉस्मेटिक, स्किन कॉस्मेटिक में लार्जली यूज होता है हमारे एलो का। एलो को हम कैसे यूज कर सकते हैं, as a anti wrinkle, anti wrinkle property के कारण यूज किया जाता है। एंटी व्रिंकल मीन्स होता है जब हम ज़्यादा एज के होने लग जाते हैं तो झुर्रियाँ पड़ने लग जाती है, तो इसको झुर्रियों को प्रिवेंट करने के लिए एंटी व्रिंकल के टाइप से हम इसको एलो को यूज़ करते हैं। ओके, और इसका क्या क्या यूज़ कर सकते हैं, ये इसका यूज़ करते हैं हम एक्सटर्नली पेनफुल इन्फ्लामेशन के लिए भी हम इसको यूज़ करते हैं। और क्या क्या करते हैं, इसका यूज़ हमें help to treat constipation, improve digestion, reduce करता है इरिटेशन को एंड क्या करता है, प्रिवेंट करता है स्टमक अल्सर को। ओके, तो ये था main main uses of aloe. So this is all about aloe.